हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन के अंदर जो गार ये आलू, प्याज वगैरह होते हैं, इनके बारे में मैं बताऊंगी। जैसे आलू को हम अंकुरित हो जाते हैं तो इनको हम लगाने पर मिट्टी में दबा दें और हमें जो है ऑर्गेनिक सब्ज़ी जो है हमारे घर तैयार हो जाती है। तो इसी तरह से इस टाइम आलू जो है अंकुरित हो जाते हैं तो कुछ लोग तो इनको काट कर फेंक देते हैं तो इन्हें फेंके मत। इनको हम किसी बाल्टी के अंदर या फिर बड़े गमले के अंदर लगा सकते हैं। और कुछ इस तरह से जो आलू होते हैं, जो बड़ा आलू होता है, उस आधे आलू को तो काम में ले लेते हैं और जो आधा आलू होता है, इस तरह का अंकुरित हो जाता है जो तो इसको काट कर फेंक देते हैं। तो ऐसा आप कभी मत करें और इस तरह से काट के और हल्दी पाउडर इस पे लगा के और फिर हम इसको उगा सकते हैं। और हमें जो है इसके पौधे से हरियाली भी मिलेगी और हमें आलू भी खाने को मिलेंगे। तो इस तरह के आलू भी आप ना फेंकें। तो फ्रेंड्स, आप इन आलू को गमले में भी लगा सकते हो अगर आपके पास ज़मीन की जगह नहीं है तो। और अगर आप नीचे ज़मीन में लगाएँ तो बहुत ही अच्छी बात है। तो इस तरह से मैंने ये जो आलू लगा रखे हैं फ्रेंड्स, इसके देखो इतने बड़े बड़े पौधे हो गए हैं। हरियाली भी बड़ी सुंदर लगती है, ये पौधे भी बड़े सुंदर होते हैं आलू के। और इनको लगाने का तरीका मैं आपको बताऊंगी कि आप सीधा जैसे मिट्टी हो उसी के अंदर ना दबाएँ। और अगर हम ज़मीन में लगा रहे हैं तो तो इसे इस तरह से मिट्टी को इकट्ठा करके और फिर उसकी डोली बना लें और अच्छे से ऊपर से इसको इकट्ठा कर दें और नीचे खाई बना लें इसके। इस तरह से मिट्टी जो है सारी ऊपर की तरफ इकट्ठी कर ले तो पौधे के जो है नीचे से जड़ों में जो आलू बनेंगे वो इस मिट्टी के अंदर जो है वो उनको मिट्टी है वो ज़्यादा मिलनी चाहिए, तभी वो आलू जो है इधर उधर बड़े होते हैं और फैलते हैं। तो नीचे ये खाई है, इसमें पानी डालें आप, कभी पौधों के ऊपर पानी ना दें। तो इसमें अगर आप पानी डालोगे तो अपने आप जो है वो मिट्टी पानी को सोख लेगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह से मैंने ये पानी दिया है तो अपने आप मिट्टी इसकी जो है वो गीली हो जाएगी। जड़ें जो है पौधों की वो अपने आप पानी ले लेती है और पौधे इतने सुंदर बने रहते हैं। तो इस तरह से आप इसमें पानी दें और ये मिट्टी जो है वो ज़्यादा होगी तो इसमें आलू जो है वो ज़्यादा बनेंगे। नीचे मिट्टी, आलू को मिट्टी की ज़रूरत होती है और पानी तो हम इसमें खाई के अंदर देंगे तो अपने आप ये जो है जड़ें पानी ले लेती हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से आलू अपने घर लगाएँ तो बहुत बड़े जो है पौधे हो जाते हैं और आलू भी काफ़ी सारे हमें जो है ऑर्गेनिक मिल जाते हैं। तो इस तरह से इन चीज़ों को अपने घर काम में लें। इसी तरह से आप प्याज को लगा सकते हैं और वो भी हम ऑर्गेनिक घर पे प्राप्त कर सकते।